Audio Jungle.
Welcome दोस्तों, आज ऐसे होनहार बेटी के आ, खुशी में आए हुए हैं कह सकते हैं, जो कि हमारे लखनपुर विकास खंड क्षेत्र में कह सकते हैं सीए में top की है वर्चस्व, और कहीं ना कहीं पूरा बहुत अथक मेहनत के बाद आज जो कि रिजल्ट आया और सक्सेस हुए, उसके लिए हमारे टीम की तरफ से, मेरे तरफ से, हमारे लखनपुर क्षेत्रवासियों की तरफ से बहुत बहुत बधाई। जो कि नाम है, कोई नाम का मोहताज नहीं है, है ना। सु-, शुरभि अग्रवाल, उनका पिता का नाम श्री सुनील अग्रवाल, माता श्री नीलम अग्रवाल जी हैं, और माता, आ, माता पिता और दादा दादी यहाँ देख सकते हैं। और कह सकते हैं उन्हीं का जुबानी में जानना चाहेंगे कि कैसे स्ट्रेटजी था, कैसी योजना था। कहते हैं रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर वो पानी भी आएगा। आप थोड़ा धैर्य रखिए, सफलता निश्चित तौर से मिलेगा, और पैसेंस के साथ आप हार्ड वर्क डिसिप्लिन के साथ मेहनत कीजिए। चलिए दोस्तों, क्या स्ट्रेटजी रहा है सीए का, और भी बच्चे तैयारी कर रहे होंगे, बहुत कुछ सीख मिल सकता है उनसे सुनने के बाद, क्या स्ट्रेटजी था, कैसे कोचिंग करते थे, तमाम जानकारी। तो सर-, सर्वप्रथम उनका परिचय जानते हैं। वेलकम, आपका परिचय बताइएगा शुरू से।
Thank you sir.
जी जी जी
मेरा नाम शुरभि अग्रवाल है। मेरे माता पिता का नाम और दादा दादी का नाम आपने जैसे बताया, सुनील अग्रवाल, नीलम अग्रवाल और प्रेमचंद अग्रवाल और श्रीमती सुलोचना देवी।
जी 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 जी
मैंने सी ए चार्टेड अकाउंटेंट्स की पढ़ाई की है।
जी
और जैसे कि आपने अभी बात करते करते जो आपने अभी एक दोहा जैसा जो बोला आपने, वो सर उसमें ही आ गया, धैर्य और सारी चीज़ें जो एक विद्यार्थी के अंदर होनी चाहिए, वही सारी चीज़ें होती है जो उन्हें सफल बनाती हैं।
जी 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 शुरुआती लम्हों में मैं जानना चाहूँगा कि इसका शिक्षा दीक्षा या कहाँ से प्रारंभ हुआ, ये जानना चाहेंगे। शुरू में बताइए कि के जी वन, के जी टू कहाँ से पढ़ाई की है।
Sir K G one K G two मैंने सरस्वती शिशु मंदिर लखनपुर से ही पढ़ाई करी है।
चलिए, सरस्वती शिशु मंदिर में मैं भी पढ़ाया, और सरस्वती शिशु मंदिर सबसे पुराना और लखनपुर के बहुत पुराना स्कूल है, और हमारे स्टाफ की तरफ से सरस्वती शिशु मंदिर का नाम बढ़ाया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आगे कहाँ पढ़ाई की है?
फिर मैंने कार्मेल स्कूल से अपने टेंथ तक की पढ़ाई की है और इलेवन ट्वेल्थ के लिए मैं दिल्ली पब्लिक स्कूल भिलाई से पढ़ाई की हूँ आगे।
जी जी जी
फिर सीए की तैयारी के लिए मैं रायपुर में जो एक्सेल कोचिंग इंस्टीट्यूट है वहाँ से मैंने सीए फाउंडेशन और सीए इंटर की तैयारी करके अपना बोथ ग्रुप सीए इंटर का एक साथ निकाला था।
जी।
फिर सीए फाइनल की पढ़ाई के लिए मैं दिल्ली चली गई थी, जहाँ मैंने अपनी आर्टिकलशिप और सीए फाइनल की कोचिंग्स की तैयारी सब साथ में की है और उसके साथ साथ मैंने बीकॉम ऑनर्स जो दिल्ली यूनिवर्सिटी से मैंने ग्रेजुएशन भी वहीं से ही करी है।
जी जी। जी जी। जी जी। जी जी जी। ये यहाँ पे क्या बोलते हैं, दसवीं और ग्यारहवीं बारहवीं रायपुर से, भिलाई से पढ़े हैं।
हाँ जी। भिलाई से।
अच्छा अच्छा। इसके बाद ये कह सकते हैं सफलता का श्रेय किसको देना चाहेंगे? इतना बड़ा मुकाम लखनपुर में, मतलब सीए आप फाइट कर लिए, बहुत बड़ी बात होता है, है ना। लक के साथ मेहनत और कितना पेशेंस, तो जो सफलता या जो और सीए बनना चाहते हैं और भाई बहन लोग या तो तैयारी कर रहे हैं वो लोग कैसे तैयारी करें, आप उसके बारे में बताइए कुछ। आप सफल हो गए तो आपके नाम चिन्ह या आपके रास्ते में वो लोग भी चल जाएं तो सफलता अगर मिल जाता है तो बहुत बड़ा कंट्रीब्यूट आपका रहेगा।
सर सबसे पहले तो मैं अपनी कामयाबी का श्रेय अपने दादा दादी, मम्मी पापा, नाना नानी और सारे परिवार को, गुरुजनों को देना चाहूँगी, जिन्होंने हर स्टेप पे मेरा मार्गदर्शन किया कि तुम्हें आगे चल के कैसे करना चाहिए, सही गलत बताया मुझे, हर मेरी राह पे मुझे सपोर्ट किया हमेशा, मेरा मनोबल बढ़ाए।
जी जी। जी। जी।
और सर विद्यार्थियों को तो यही कहना चाहूँगी कि अभी जैसे उनके लिए पेशेंस और टाइम मैनेजमेंट सबसे बड़ी बात है, ये दोनों चीज़ होनी चाहिए, मन में हौसला होना चाहिए, सारी चीज़ें हो जाती हैं, बस हिम्मत के साथ आगे बढ़ते रहना चाहिए।
जी जी।
जी सर।
बहुत बहुत धन्यवाद। जो कि कह सकते हैं टाइम मैनेजमेंट, पेशेंस और डिटर्मिनेशंस, प्रिपरेशन और हार्ड वर्क, हार्ड वर्क के साथ लंबा पाँच से दस साल लगता है सफल। तो ये तमाम बहुत ही अच्छा टाइम मैनेजमेंट करना चाहिए। अब आपके दिनचर्या के बारे में बताइए, क्या कैसे रहता था पढ़ाई की दिनचर्या में पर डे रूटीन?
सर सुबह उठ के अपना सीधा पढ़ाई में ही लगना पड़ता था हमें तो।
जी जी जी।
जी सर, जैसे कोशिश होती थी कि ब्रेकफास्ट से पहले एक स्लॉट हो जाए पढ़ाई का, ताकि हमारा वहाँ पे टाइम वेस्ट ना हो।
जी। जी जी।
फिर ब्रेकफास्ट के बहाने हमें थोड़ा सा रिलैक्स मिल जाए, फिर तुरंत पढ़ाई में लगो। मतलब अपने ब्रेक्स भी हमें उसी हिसाब से मैनेज करने पड़ते थे कि हमारे पढ़ाई का टाइम वेस्ट ना हो, कि जितना हो सके हम उतना पढ़ाई के लिए निकाल सकें, हम ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन कर सकें, ज़्यादा से ज़्यादा टेस्ट सीरीज़ दे सकें, ताकि हमें ये रहे कि एक बार में हो सकता है, बस हो जाए ये जैसे भी क्लियर।
जी। जी। एक दिन में कितना घंटा पढ़ाई कर लेते थे आप?
सर दस से बारह घंटे तो करनी ही पड़ती थी, बाकी अपने रिटेंशन के ऊपर है कि किस किसको कितनी जल्दी याद होता है उसके ऊपर है सर, तो दस से बारह घंटे तो करनी पड़ती है।
जी जी। चलिए, आपका हॉबी यानी शौक हर आ, किसी का रहता है एक हॉबी शौक, क्या क्या आपका हॉबी है?
सर मेरी हॉबी स्केच करना है, स्केचिंग करती हूँ, स्केचिंग, पेंटिंग्स वगैरह।
जी। जी।
और स्पोर्ट्स में मेरा शौक़ है बास्केटबॉल, टेबल टेनिस, और जैसे टेबल टेनिस में भी मैंने सर्टिफिकेट्स वगैरह लिए हैं, खेला है मैंने इंटर स्कूल वगैरह।
जी। जी। जी।
जी सर।
जी जी। और बुक पढ़ने का भी है?
हाँ जी, बुक पढ़ने का भी मुझे हमेशा से शौक़ रहा है।
अच्छा अच्छा। तो ये बताइए, आपके आइडियल या गुरु किसको मानते थे आप? आदर्श जिसको हर किसी के गुरु रहता है ना, टीचर या शिक्षा, शिक्षक या आइडियल मानते हैं, आइडियल किसको मानते हैं आप?
सर आइडियल मैं हमेशा से मेरे दादाजी और मेरे पापा को ही मानती थी, क्योंकि जैसा मैंने हमेशा से अपने घर का माहौल देखा है कि आ, कोई भी चीज़ के लिए ना सर पीछे नहीं हटना चाहिए।
जी। जी जी।
अगर आप किसी चीज़ के लिए हो तो आप हमेशा से मेहनत करोगे तो वो चीज़ आपको आखिरी में मिलेगी ही।
जी जी।
तो मेरे साथ कुछ भी हुआ मैं पीछे नहीं हटी कि मुझे आगे बढ़ते जाना है, तो मुझे ये चीज़ की प्रेरणा अपने घर वालों से ही मिली है।
हम्म जी। कहते हैं कि लक्ष्य ओझल ना होने पाए, कदम मिला के चल, मंजिल तेरे पग चूमेगी आज नहीं तो कल। लगे रहिए, भिड़े रहिए, मेहनत करते रहिए, डिटर्मिनेशन के साथ कारवां खुद ब खुद चले आएगा अगर सफलता उस मुकाम तक।
काबिले तारीफ़ करना पड़ेगा कि बहुत ही होनहार, बहुत इंटेलिजेंट और बहुत ही नॉलेजमेंट और इस मुकाम तक अगर पहुँचे हैं तो निश्चित तौर से बहुत ही उम्दा फाइट करते हुए हमारे लखनपुर विकासखंड सरगुजा, यूँ कहूँ कि सरगुजा संभाग अंबिकापुर को नाम और गर्वान्वित किया है। बहुत बहुत बधाई हमारे टीम की तरफ से। और आपका लाइफ स्टाइल कैसे जीना पसंद करते हैं सबसे ज़्यादा लाइफ?
सर नॉर्मल लाइफस्टाइल ही जीना पसंद करती हूँ घर वालों के साथ।
जी जी जी।
अब पढ़ाई के लिए दूर जाना पड़ता है, पर वहाँ भी घर वालों की तो याद आती है और वहाँ पे भी नॉर्मल ही जीना पसंद करती हूँ।
जी जी।
ऐसा कोई वो नहीं है कि अलग से कुछ है।
जी जी।
सर नॉर्मल जैसे रहते हैं वैसे ही।
चलिए ठीक है।
हाँ जी।
चलिए बहुत बहुत बधाई। हम सुर, surabhi agrawal से मिल रहे थे, बताए कि टाइम मैनेजमेंट बेहद ज़रूरी है, लंबा और हार्ड वर्क करना पड़ता है, धीरे धीरे चलते रहो, बेशक आप मंजिल तक पहुंचेगा। They are winner don't do things differently, they do things different, यानी कि यूनिक करना है, बड़ा मुकाम तक हासिल करना है तो बड़ा मेहनत करना पड़ेगा। बहुत बहुत बधाई हमारी टीम की तरफ से। अंत में कुछ कहना चाहेंगे हमारे दर्शकों को?
सर थैंक यू ही कहना चाहूँगी, आप सबको भी बहुत बहुत थैंक यू. और।
चलिए बहुत बहुत धन्यवाद सर।
Audio Jungle. Audio Jungle.